In this question we will study about perimeter of a rectangle. How to find perimeter of a rectangle. Find the perimeter of rectangle if its area is 950 centimeter square and breadth is 19 centimeter. So आपको इस क्वेश्चन में perimeter of rectangle find करना है जिसमें एरिया दिया हुआ है और 19 सेंटीमीटर ब्रेथ दिया हुआ है। So question is very good. तो जैसा कि हम जानते हैं एरिया ऑफ rectangle जो होता है लेंथ इनटू ब्रेथ, ऐसा हम क्यों कर रहे हैं। और perimeter means what? Perimeter किसी भी शेप का, जो किसी भी शेप अगर है उसका जो बाउंड्री होता है उसका सम होता है। सपोज ये सर्कल है तो सर्कल, सर्कल में तो सरकमफ्रेंस होता है, सरकमफ्रेंस ये जो बाउंड्री है इसका सरकमफ्रेंस होता है, ओके। बट अगर हम किसी भी अदर शेप का, जैसे यहाँ ये अगर स्क्वायर है तो ये जो बाउंड्री है इसी को हम क्या कहते हैं, that is called perimeter. The boundary of any shape is known as perimeter of that shape. तो अगर देखो यहाँ बाउंड्री मतलब क्या, ये है आउटर, तो ये स्क्वायर के चारों इक्वल होते हैं साइड, इसका फोर ए हो जाता है। लेकिन यहाँ rectangle है तो, तो आपको क्या करना है, तो rectangle है तो इसमें एल इंटू बी होता है। rectangle अगर देखें यहाँ rectangle है तो ये एल होता है और ये बी होता है। तो इसका perimeter निकालने के लिए देखिए ये एल और ये बी, तो क्या हो जाएगा, आप जानते हैं टू एल प्लस बी होगा, ओके। ये perimeter का फार्मूला होगा इसका। लेकिन in this question length is not given. अगर आप क्वेश्चन को देखोगे तो if it's area, area given है और ब्रेथ गिवन है, और अगर एरिया दिया हुआ, ब्रेथ दिया हुआ, लेंथ नहीं दिया है तो हम, अ, perimeter नहीं फाइंड आउट कर सकते। तो पहले हमें क्या करना, first we have to find, पहले हमें ये खोज सर्च करना है कि इसका लेंथ क्या है। तो लेंथ निकालने के लिए ये हम इसका जो एरिया दिया हुआ है, एरिया rectangle के सपोर्ट से लेंथ इंटू ब्रेथ होता है, अ, rectangle का एरिया लेंथ इंटू ब्रेथ होता है, तो एल इंटू बी। तो ये किसी भी मतलब, अ, जैसे, अ, स्क्वायर का हो गया तो ऐसे हम निकालते हैं, ठीक है। अगर एरिया दिया हुआ तो उसका हम साइड निकाल लेंगे, यहाँ साइड की ज़रूरत है। देखो एरिया दिया हुआ 950 और यहाँ लेंथ इंटू ब्रेथ, तो आर एच एस से हमने एल एच एस कर दिया, ये यहाँ कर दिया, ठीक है। ये आप ऊपर भी कैलकुलेट कर सकते हो, तो आप देख सकते हैं यहाँ। तो हमने क्या किया, 950 इक्वल टू एल इंटू 19 या एल 19 इक्वल टू 950, एरिया दिया हुआ था। तो एल से अगर हम इसको 19, 19 अगर 950 को हम डिवाइड करेंगे, किससे डिवाइड करना है, 19 से, तो 19 फाइव जा क्या होता है 95, तो ये कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ जीरो आ जाएगा, तो ये जीरो आ जाएगा, तो ये 50 आएगा। तो यहाँ आंसर हमने इसे डायरेक्ट आप लिख सकते हो नाइनटीन फाइव जा Ninety five okay and zero आ जाएगा। तो ये आ जाएगा आपका लेंथ 50 सेंटीमीटर। आई होप कि यहाँ तक समझ में आया। अगर आपको ये क्वेश्चन समझ में आ रहा है और ये वीडियो अच्छा लग रहा है तो आप नीचे अपना आ, कमेंट करके आ, मुझे और मोटिवेट कर सकते हैं कि ऐसा क्वेश्चन और आपको अगर कोई क्वेश्चन में प्रॉब्लम आती है तो उसे बताया जा सके। ठीक है, तो ये आप मतलब अगर चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। अब देखिए आगे, तो इसमें पेरीमीटर हमें निकालना था, तो perimeter ऑफ rectangle, तो यहाँ देख लीजिए टू, हमने ये पहले बताया कि टू एल प्लस बी होता है पेरीमीटर अगर रेक्टेंगल की बात करते हैं तो। क्यों आपने ये रेक्टेंगल है, अगर ऐसा ये रेक्टेंगल है, this is a rectangle, let us अगर हम मान लेते हैं ये, तो ये लेंथ होता है, यहाँ ब्रेथ होता है, तो टू ब्रेथ है। हमने क्या बोला था, सम ऑफ बाउंड्रीज होता है, जो ये बाउंड्री होता है इसका सम होता है, तो टू एल हो जाएगा प्लस टू बी हो जाएगा, इसमें टू अगर कॉमन लेंगे तो क्या हो जाएगा, एल प्लस बी आ जाएगा। ये फार्मूला तैयार हो गया। देखिए यहाँ तो हमने फिफ्टी एल आया था, हमने नाइनटीन रख दिया, टू और ये फिफ्टीन नाइनटीन अगर प्लस करेंगे तो सिक्सटी, सिक्सटी नाइन होगा, टू नाइन या एटीन का एट, टू सिक्स या ट्वेल्व, थर्टीन, तो ये आ गया आपका पेरीमीटर। आई होप कि आपको क्वेश्चन समझ में आया होगा। Thank you, thank you for watching.